अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो टाइटल देखकर आपको अंदाज़ा हो गया होगा किस बारे में है। विंटर्स में ऑरेंज तो सभी खाते हैं, लेकिन ऑरेंज के पील सब वेस्ट कर देते हैं। आज की वीडियो में हम ऑरेंज के पील का यूज़ करेंगे और वो भी मैं उसके टू बेनिफिट्स आप सबके साथ शेयर करूँगी। ऑरेंज को हमने पील कर लिया है, अब ऑरेंज को हम खा लेंगे और ऑरेंज का जो पील है उससे हम सबसे पहले सीरम बनाएंगे। सीरम बनाने के लिए हमें चाहिए एक पैन और उसमें हम ऐड करेंगे वन कप वाटर और उसके अंदर हम डाल देंगे अपने जो ऑरेंज के पील हैं उनको डालकर हम चूल्हे पे रख देंगे और आंच को हम नॉर्मल टू मीडियम रखेंगे। अब हम पैन को ऊपर से कवर कर देंगे और इसको at least three three to five minute तक पकाएंगे। थ्री मिनट हो गए हैं और अब हम देखते हैं कि ऑरेंज का जो छिलका है आप देख रहे होंगे कि नरम हो चुका है और जो कलर है वो पानी में आ गया है और अच्छे से उसका एक्सट्रैक्ट निकल गया है। अब हम आंच को बंद कर देंगे। अब इसको थोड़ा सा ठंडा होने पे थोड़ी सी स्टीम निकल जाए तो फिर हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। मैंने इसको टू मिनट के लिए साइड पर रखा है, लेकिन फिर भी अभी थोड़ा सा हॉट है। क्योंकि मुझे आपको फाइनल लुक दिखानी है इसलिए मैं इसको ग्राइंड कर रही हूँ और इसकी एक बारीक सी पेस्ट बना लेंगे। मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी और फिर मैं आपको इसकी लुक दिखाती हूँ। सो गाइस, मैंने इसको ग्राइंड कर लिया है, आप देख सकते हैं ये इस तरह का दिखाई देता है और अब मैं इसको स्टेन कर लूँगी। अब हम स्पून की हेल्प से इसका सारा जूस स्टेन कर लेंगे। सो गाइज़, आप देख सकते हैं अच्छे से हमने इसका एक्सट्रैक्ट निकाल लिया है जो कि लिक्विड फॉर्म में है और जो ये ड्राई पार्ट जो बचा है इसको भी हम यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अभी हमने बनाना है विटामिन सी सीरम, जिसके लिए अब हमने इसका जो एक्सट्रैक्ट है इसके अंदर सिंपल हमने चंद ड्रॉप एसेंशियल ऑयल के डाल के इसको हमने सेव कर लेना है। एसेंशियल ऑयल इसको प्रिजर्व करने में वर्क करेगा और ये बहुत ही अच्छा सीरम बनेगा। आप इसको स्प्रे बॉटल में डालकर अपने पास रखें और अपने फेस पे स्प्रे करें तो बहुत ही फ्रेश लुक आएगी और आपकी स्किन फ्रेश रहेगी। बहुत ही प्योर और अच्छी रेमेडी है। आइए अब चलते हैं दूसरी रेमेडी की तरफ। सेकेंड रेमेडी बनाने के लिए भी हम इसी सीरम का यूज़ करेंगे जो अभी हमने बनाया है और इस रेमेडी का भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। जो भी हमारी स्किन टैन है या फिर हमारा कलर ख़राब है स्किन का, तो हम वहाँ अप्लाई करें तो हमारा कलर भी साफ़ हो जाएगा और tan skin भी सही हो जाएगी। सो रेमेडी बनाने के लिए हमें चाहिए एक से दो स्पून बेसन। अगर आपको थिक चाहिए तो आप टू स्पून कर लें, वैसे मैंने वन स्पून लिया है। और हाफ़ स्पून हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग सोडा। उसके बाद इसमें जाएगा one spoon lemon lemon juice और थोड़ी झाग बनना शुरू हो जाएगी, आप परेशान मत होइएगा। और उसके बाद हमने जो अभी सीरम बनाया है वन स्पून हम उस सीरम को ऐड करेंगे।
इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे विटामिन ई कैप्सूल और इसको अच्छे से फिर मिक्स करेंगे। ऐसा कुछ भी नहीं है जो हमारी स्किन को ख़राब करे या फिर रिएक्शन करे। इसमें जो हमने बेकिंग सोडा ऐड किया है वो हमारी जो स्किन का जो कलर है जो ख़राब हो जाता है या टैन हो जाता है उसको साफ़ करने में मदद करता है और हमारी स्किन फ्रेश नज़र आती है। सो गाइज़, आप देख सकते हैं कि इस फॉर्म में हमें मिल जाएगा एंड में। और अब हम इसको अपने हैंड्स पे अप्लाई कर सकते हैं और अपने फुट पे भी अप्लाई कर सकते हैं। सो मैं सबसे पहले अपने हाथों पे इसे अप्लाई करूँगी। आप देख सकते हैं मैंने अपने हैंड पे लगा लिया है और इसको हमने एटलीस्ट फिफ्टीन मिनट तक अपने हैंड पे लगा रहने देना है। फिर हल्का हल्का सा रब करना है और फिर हमने वॉश करना है। सो, अब मैं अप्लाई करती हूँ अपने सेकंड हैंड पे। सेकंड हैंड पे अप्लाई करने से पहले मैं एक बार आपको रब करने का वे बता दूँ कि हमने इसको 15 मिनट अपने हाथ पे लगा रहने देना है। उसके बाद हम इसको इस तरीके से हल्का हल्का अपने हाथ पर रब करेंगे और तकरीबन फाइव मिनट तक हम रब करते रहेंगे। उसके बाद हम इसको ठंडे पानी से वॉश कर देंगे। तो गाइज़, आप देख सकते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छा रिज़ल्ट आया है। मेरे हैंड्स इस टाइम माशाल्लाह बहुत ही नीट और बहुत गोरे लग रहे हैं। विंटर्स की वजह से मेरे हैंड की स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी, जिसकी वजह से मैंने सोचा कि मैं ये रेमेडी को अप्लाई करती हूँ अपने हैंड पे और आप सबके साथ भी शेयर करती हूँ। मुझे तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट मिला है और हंड्रेड परसेंट परफेक्ट इसका रिज़ल्ट है। तो काइंडली आप भी ट्राई करें और मुझे कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा कि आपको मेरी ये रेमेडी कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में। जाने से पहले चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।